रक्षाबंधन पर लग रहा है राज पंचक। आपके लिए पांच दिन होंगे शुभ या अशुभ, जानिए समय और महत्व। नमस्कार, मैं हूं Dr. Sripati Tripathi. रक्षाबंधन का पावन पर्व sawan पूर्णिमा के दिन मनाते हैं। इस दिन बहनें भद्रा रहित मुहूर्त में भाइयों की कलाई पर अपने स्नेह की राखी बांधती हैं। इस साल रक्षाबंधन पर पंचक लग रहा है। पंचक जिस दिन से शुरू होता है उस आधार पर उसका फल भी होता है। पंचक पांच दिनों का होता है। इस बार रक्षाबंधन पर लगने वाला पंचक आपके लिए शुभ होगा या अशुभ, जानने के लिए अंत तक यह वीडियो देखिए। हिंदू कैलेंडर के अनुसार इस साल रक्षाबंधन का त्योहार 19 अगस्त दिन सोमवार को है, क्योंकि sawan शुक्ल पूर्णिमा तिथि 19 को है और पूर्णिमा तिथि देर रात बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक है। उदया तिथि के आधार पर श्रावण पूर्णिमा 19 अगस्त को है। इस बार रक्षाबंधन के दिन पंचक लग रहा है, जो एक राज पंचक है। दरअसल रक्षाबंधन सोमवार के दिन है और सोमवार को लगने वाला पंचक राज पंचक कहलाता है। रक्षाबंधन पर पंचक शाम में सात बजे से लगेगा, जो अगले दिन 20 अगस्त को सुबह आठ बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। राज पंचक 19 अगस्त से 23 अगस्त तक रहेगा। रक्षाबंधन पर लगने वाला राजपंचक सुफलदायी होगा, इसका कोई अशुभ प्रभाव आप पर नहीं होगा। राजपंचक में राजसुख प्राप्त होता है। राजपंचक में आप धन और संपत्ति से जुड़े कार्य कर सकते हैं। अटके हुए सरकारी कामों को करने में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। सरकार, शासन, प्रशासन आदि से जुड़े काम करना राजपंचक में अच्छा माना जाता है। राजपंचक में आप चल या अचल संपत्ति खरीद सकते हैं, खासकर यह काफी शुभ होता है। इस बार रक्षाबंधन का मुहूर्त सुबह में नहीं है, क्योंकि दिन में भद्रा लग रही है, जिसका वास पाताल लोक में है। 19 अगस्त को रक्षाबंधन का पुनीत पर्व जो है मनाया जाएगा और शुभ मुहूर्त दोपहर में एक बजकर तीस मिनट से रात में नौ बजे तक रहेगा। भाई बहनें रात तक राखी का यह पवित्र त्योहार मना सकती हैं। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। नमस्कार।